हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे और आपके इस चैनल में। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक CSC VLE हो, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, तो आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि CSC में एक ऐसे सर्विस है जहां पर से आप काम करके तीन हज़ार से लेके पाँच हज़ार महीने कमा सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में आप लोग कंप्लीट बताने वाले हैं कि वह कौन सी सर्विस है, किस प्रकार से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे और इस सर्विस में आप किस प्रकार से वर्क करेंगे। एंड साथ में हम बात करने वाले हैं कि एक CSC VLE किस प्रकार से आप तीन हज़ार से लेके पाँच हज़ार के महीने आप कमा सकते हैं। आज की इस वीडियो में आप लोग कंप्लीट डिटेल में बताने वाले, इस वीडियो को आप ज़रूर लास्ट तक देखिएगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप digital guide official WhatsApp group से ज्वाइन नहीं हुए तो आप ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो सबसे पहले आप लोग को बता दें कि कौन सी सर्विस है, देन हम बात करने वाले हैं रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस के बारे में। तो आप सभी को बता दें कि टेली लॉ की सर्विस है। बेसिकली बहुत सारे CSC VLE को टेली लॉ सर्विस के बारे में पता है और बहुत सारे CSC VLE को टेली लॉ सर्विस के बारे में पता नहीं है। तो बहुत सारे CSC VLE, जो भी CSC VLE tele law के सर्विस के बारे में पता है, तो बेसिकली उन सारे CSC VLE को ये पता नहीं होता है कि टेली लॉ सर्विसेज में किस प्रकार से काम किया जाता है। तो इस वीडियो में आप लोग कंप्लीट बताने वाले कि आप टेली लॉ में किस प्रकार से वर्क करेंगे। इससे पहले आप लोग को बता दें कि टेली लॉ होता क्या है। तो आप सभी को बता दें कि डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस का यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पोर्टल है, जहां पर से अब कोई भी व्यक्ति अपने नियरेस्ट CSC सेंटर यानी कि एक CSC VLE के माध्यम से कानूनी सलाह ले सकते हैं एक एडवोकेट के थ्रू से। तो एक CSC VLE इसमें बेसिकली वर्क किस प्रकार से करेंगे, तो आप सभी को बता दें कि यहाँ पर से अपने अंदर CSC के अंदर एक PLV क्रिएट करेंगे, जिसके बाद कोई भी व्यक्ति PLV के माध्यम से यहाँ पर से एडवोकेट के थ्रू से कंसल्ट किया जाता है और उस व्यक्ति को कानूनी सलाह दिया जाता है। सो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर से वर्क किया जाता है, जिसमें से सबसे पहले एक CSC VLE के माध्यम से ही सारा वर्क होता है और इसमें एक CSC VLE को एक अच्छा खासा इनकम भी हो जाता है। सो चलिए बात करते हैं कि यहाँ पर से आप किस प्रकार से अपने अंदर PLV को क्रिएट करेंगे। देन हम बात करेंगे कि आप इसमें इस पोर्टल के माध्यम से किस प्रकार से किसी भी व्यक्ति को कानूनी सलाह के लिए केस रजिस्टर करेंगे। इस वीडियो में आप लोग कंप्लीट बताने वाले हैं। इससे पहले आप सभी को बता दें कि अब तक यहाँ पर से टेली लॉ में जो कि टोटल केसेस रजिस्टर हुए हैं वो अब तक यहाँ पर से छब्बीस लाख बत्तीस हज़ार तीन सौ छः केसेस ऑलरेडी रजिस्टर हो चुके हैं। इससे पहले आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि यहाँ पर से टेली लॉ में एक लाख CSC VLE active है और इसमें वर्क भी कर रहे हैं। और यहाँ पर से CSC के माध्यम से टोटल छब्बीस लाख बत्तीस हज़ार यानी तीन सौ छः केसेस रजिस्टर हुए हैं, जिसमें से पच्चीस लाख बहत्तर हज़ार तिरसठ केसेस को यहाँ पर से एक एडवोकेट के थ्रू से यहाँ पर से एडवाइस भी दिया गया है। तो ऐसे में आप सभी को बता दें कि अगर आप एक CSC VLE तो अपने अंदर यहाँ पर से एक PLV क्रिएट करेंगे। तो PLV क्रिएट करने का बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस होता है। उसके बाद कोई भी व्यक्ति को यहाँ पर से कानून रिलेटेड सलाह होता है तो वो PLV के माध्यम से दिया जाता है। तो बेसिकली आप यहाँ पर से लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर से लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो सबसे पहले रोल में आता है कि अप्लीकेंट यानी कि जिस भी व्यक्ति को कानून रिलेटेड यहाँ पर से यानी कि सलाह चाहिए तो वो लोग यहाँ पर से अप्लीकेंट यानी कि यहाँ पर से डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले CSC VLE ही रजिस्ट्रेशन करेंगे। उसके बाद आता है एक, एक एडवोकेट आने की यहाँ पर से लॉगिन करेंगे, जो कि यहाँ पर से अप्लीकेंट को एडवाइस देंगे। उसके बाद आता है यहाँ पर से पीएलवी, जो कि एक CSC VLE अपने अंदर एक पीएलवी क्रिएट करेंगे, लाइक एक ऑपरेटर जैसा। देन यहाँ पर से सबसे मेन आता है वो है CSC VLE। तो अगर आप एक CSC VLE हो तो अपने अंदर एक PLV क्रिएट करेंगे, तो जिसके लिए बेसिकली आप VLE लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर से CSC कनेक्ट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। जिसके बाद आप यहाँ पर से डायरेक्टली आप लोग को रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। जिसके बाद आप यहाँ पर से आप जैसे ही CSC कनेक्ट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे, उसके बाद आप यहाँ पर से अपना CSC ID और पासवर्ड को इंटर करेंगे और साथ में दिए गए कैप्चा को फिल करेंगे, देन साइनिंग के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर से हमने CSC ID और पासवर्ड ऑटो फिल कर लिया। उसके बाद यहाँ पर से आप सभी लोग को अपना कैप्चा को फिल करेंगे, देन साइनिंग के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर से सिंपली से साइनिंग के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से टेलीलॉ के ऑफिशियल वेबसाइट में सक्सेसफुली आप लॉगिन हो जाएंगे। देन यहाँ पर से सबसे पहला प्रोसेस आता है वो आप लोग को आता है पीएलवी क्रिएट करने के लिए। तो आप यहाँ पर से लॉगिन होने के बाद आप सभी को कुछ इस प्रकार से डैशबोर्ड देखने को मिलता है। तो आप सभी को बता दें कि यहाँ पर से सबसे पहले आप अपने CSC के अंदर एक पीएलवी क्रिएट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर से कोई भी व्यक्ति अगर केस रजिस्टर आता है यानी कि कानून से रिलेटेड सर्विसेज लेना चाहता है तो यहाँ पर से एडवोकेट के माध्यम से ले सकते हैं, जिसका आप लोग को बता दें कि एक पीएलवी ही उनके अंदर आते हैं। तो पीएलवी क्रिएट करने के लिए बेसिकली क्रिएट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर से पीएलवी क्रिएट करने के लिए बेसिक सा डिटेल को फिल करेंगे। जैसे कि यहाँ पर से जिस किसी को पीएलवी क्रिएट करें, name, mobile number, email ID, gender, password एक आप यहाँ पर से सेट करेंगे। उस पासवर्ड को आप यहाँ पर से कंफर्म करेंगे, जिसके बाद क्रिएट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर से पीएलवी जो भी क्रिएट करेंगे वो बेसिकली यहाँ पर से पीएलवी लिस्ट में उनका देखने को मिलेगा। आप सभी को बता दें कि वन टाइम आप एक ही पीएलवी को क्रिएट कर सकते हैं। जिसके बाद आप सभी लोग यहाँ पर से पीएलवी जैसे ही कंप्लीट क्रिएट कर लेते हैं, उसके बाद आप यहाँ पर से सिंपली सी कोई भी व्यक्ति को अगर कानून से रिलेटेड सलाह चाहिए तो उसको आप यहाँ पर से ऐड कर सकते हैं, यानी कि बेनिफिशरी ऐड कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं। तो उसके लिए बेसिकली आप सभी लोगों को करना क्या होता है, तो यहाँ पर से आप लोग को बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलता है। इससे पहले आप सभी को बता दें कि पीएलवी का वर्क क्या होता है। तो पीएलवी का वर्क होता है बेसिकली यहाँ पर से एडवोकेट से कंसल्ट यानी कि अप्लीकेंट को दिलवाना। तो यहाँ पर से बेनिफिशरी लिस्ट के ऑप्शन में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आप बेनिफिशरी को ऐड कर सकते हैं, यानी कि जिस भी व्यक्ति को कानून से रिलेटेड यहाँ पर से एडवाइस चाहिए तो उसको आप यहाँ पर से रजिस्टर कर सकते हैं और केसेस में आप उनका यहाँ पर से लिस्ट भी चेक कर सकते हैं। सो कुछ इस प्रकार से इसमें वर्क करना होता है, यानी कि यहाँ पर से एक CSC VLE को एक पीएलवी क्रिएट करना होता है और कोई भी व्यक्ति यहाँ पर से कानून से रिलेटेड उनको कोई भी एडवाइस चाहिए तो वो बेसिकली आप एक CSC VLE हो तो उसमें आप रजिस्टर करेंगे, जिसके बाद एक पीएलवी एक एडवोकेट के थ्रू से अपॉइंटमेंट को बुक किया जाता है। उसके बाद उस अपॉइंटमेंट को डेट को ही अप्लीकेंट को बुलाया जाता है और कानून रिलेटेड एक एडवोकेट के थ्रू से यहाँ पर से उस व्यक्ति को दे दिया जाता है। सो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर से टेली लॉ में कंप्लीट वर्क होता है। टेली लॉ में किस प्रकार से आप यहाँ पर से अप्लीकेंट को रजिस्टर करेंगे, अगर इसके लिए कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। सो चलिए बात करते हैं कि इसमें आप लोग किस प्रकार से कमीशन दिया जाएगा। तो आप सभी को बता दें कि जिस किसी को अगर आप अपने फैमिली मेम्बर किसी को भी आप पीएलबी बना सकते हैं, जहाँ पर से टेली लॉ के माध्यम से एक पीएलबी को हर एक महीने पंद्रह सौ रुपये दिए जाते हैं। इसके अलावा आप जितना भी आप यहाँ पर से लोगों को कानूनी सलाह दिलवाएंगे उन लोग को आप लोग को एक CSC VLE को कमीशन दिए जाते हैं, जहां पर से आप सभी लोगों को प्रत्येक केस पर अलग अलग कमीशन दिए जाते हैं। सो कुछ इस प्रकार से अगर आप यहां पर से टोटली काम करेंगे तो आप महीने के तीन हज़ार या फिर पाँच हज़ार रुपये कमा सकते हैं। सो I hope इस वीडियो में इतने, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।